James Grant Duff, जिसने हिस्ट्री ऑफ मराठास लिखा है, वो अपने तीसरे पाठ में लिखता है, पढ़ने लिखने वाले मराठे कदाचित ही मिलते हैं। ऐसी शिक्षा केवल कारकुनों के लिए ही शोभा देती है, ऐसा मराठे मानते हैं। Shivaji कभी अपना नाम लिख नहीं पाया, पर वो अच्छा तीरंदाज अर्थात धनुष बाण चलाने वाला और नेमबाज था और दक्खन में प्रचलित भाले और तलवार चलाने में कुशल था। वही Sir Jadunath Sarkar भी Shivaji एंड हिज टाइम्स में कहते हैं कि मध्ययुगीन भारत के अकबर, हैदर अली और रणजीत सिंह इन नायकों के जैसे ही Shivaji भी निरक्षर था, ऐसा सबूतों का कल है। जो ढेर सारे यूरोपियंस Shivaji को मिले, उन्होंने कभी Shivaji को लिखते हुए नहीं देखा। जब उन्होंने राजा को कोई अर्जी दी, तब उसने वो पढ़कर सुनाने के लिए हमेशा उसके अधिकारियों को दिया। Shivaji के हस्ताक्षर में कोई भी दस्तावेज ज्ञात नहीं है। पर इन दोनों में एक बात गौर करने लायक है, दोनों ही इतिहासकार होने के बावजूद इन्होंने इस विषय में कोई भी संदर्भ दिए नहीं है। तो अब ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या सचमुच शिवाजी महाराज निरक्षर थे या इन इतिहासकारों का ये केवल एक तर्क था, और क्या कोई प्रमाण या संदर्भ उपलब्ध है जो ये बताता है कि शिवाजी महाराज साक्षर थे। ये जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखिए। ग्रांट डफ ने शिवाजी महाराज की साक्षरता के संबंध में किया हुआ उल्लेख केवल एक तर्क है और इस विषय में उसने कोई भी संदर्भ दिया नहीं है, इसलिए इसे दुर्लक्षित किया जा सकता है। पर Sir Jadunath Sarkar ने जो उल्लेख किया है उसका खंडन प्रसिद्ध इतिहासकार Gajanan Mehendale जी ने अपने Shree Raja Shivchatrapati इस पुस्तक में किया है। श्रीयुत मेहेंदले जी ने शिवचरित्र का 25 साल से भी ज़्यादा अभ्यास किया है। Sir Jadunath Sarkar के तीन मुद्दे हैं जिससे उनका तर्क है कि शिवाजी महाराज निरक्षर थे। वो क्या है उनका परीक्षण हम एक एक करके करते हैं। शिवाजी महाराज को किसी यूरोपियन प्रवासकर्ता ने कभी लिखते हुए नहीं देखा। किसी भी यूरोपियन प्रवासी ने शिवाजी महाराज को कभी लिखते हुए नहीं देखा, ये कहीं भी लिखा नहीं है। और लिखा नहीं है इसका मतलब उन्होंने शिवाजी महाराज को कभी लिखते हुए देखा ही नहीं है, ये मानना केवल अतिशयोक्ति है। इसके विपरीत कोस्मी द ग्वार्द, एक पोर्तुगीज लेखक जिसने एक शिवचरित्र लिखा है, उसमें वो कहता है, वो अर्थात शिवाजी महाराज लोगों में घूमते थे, उसे उनमें से किसी ने नहीं पहचाना। वो हर चीज़ की टिप्पणी रखता था, जो महत्वपूर्ण होता था वो भूल ना जाए इसलिए वो उसे अपने हाथ पर लिखता था। इसलिए वो हमेशा अपने साथ दौत अर्थात लेखनी रखता था। इसके अलावा अगर किसी यूरोपियन ने कहीं ये नहीं लिख के रखा है कि शिवाजी महाराज को उसने लिखते हुए देखा है, इसका मतलब शिवाजी महाराज निरक्षर थे, ये निकालना केवल निराधार है। निकोलाय मनुची ये मिर्ज़ा राजा जयसिंह के साथ दो साल थे, पर उन्होंने मिर्ज़ा राजा के वर्णन में जो भी लेख लिखे हैं उसमें कहीं भी मिर्ज़ा राजा जयसिंह को लिखते हुए देखा है, इसका उल्लेख नहीं है। तो क्या इस एक चीज़ के लिए मिर्ज़ा राजा जयसिंह जो साक्षर थे उनको निरक्षर करार दे? Sir Jadunath Sarkar का दूसरा तर्क है कि शिवाजी महाराज को दिए गए खत या अर्जियां उनको पढ़कर सुनाई जाती थी। मध्ययुगीन भारत के सारे राजाओं और बादशाहों को उनके मंत्री खत या अर्जियां पढ़ के सुनाते थे। ये केवल एक दरबारी प्रथा थी, पर इससे शिवाजी महाराज निरक्षर थे ये निष्कर्ष पर आना केवल पक्षपाती है। डच ईस्ट इंडिया कंपनी का वकील जोहान फॉन ट्विस्ट ये कहता है कि आदिल शाह को उसने दी हुई अर्जी उसे अर्थात आदिल शाह को दरबार में पढ़कर सुनाई गई। तो क्या इसका मतलब आदिल शाह निरक्षर था? Sir Jadunath Sarkar का तीसरा तर्क है कि आज तक शिवाजी महाराज का हस्तलिखित एक भी पत्र मिला नहीं है। सन सोलह सौ नवासी में जब रायगढ़ मुगलों के हाथ में चला गया, तब महाराज का दफ्तर खाना अर्थात जहां कार्यकालीन खत रखे जाते हैं, वो दफ्तर खाना मुगलों ने नष्ट कर दिया। तो महाराज के खत जिनमें उनका हस्ताक्षर हो सकता था, वो सारे खत इसी के साथ नष्ट हो गए। इन सबसे यही पता चलता है कि Sir Jadunath Sarkar के तर्क निराधार है। वही शिवाजी महाराज साक्षर थे, ये कई संदर्भों से पता चलता है। सबसे पहला संदर्भ है शिव भारत का अध्याय नौवां श्लोक सत्तर से चौहत्तर। कविंद्र परमानंद जी ने शिव भारत जब शिवाजी महाराज जीवित थे तभी रचा था। इस शिव भारत के नौवें अध्याय के सत्तर से चौहत्तरवें श्लोकों में ये लिखा है कि जब वह गुणवान लड़का अर्थात शिवाजी महाराज सात वर्ष का हुआ, तब ये लिपि अर्थात भाषा लिखना सीखने के योग्य हो गया है, ये सोचकर शाहजी राजे ने उस बुद्धिमान और स्पष्ट उच्चार करने वाले शिवाजी महाराज को गुरु को सौंप दिया। जब गुरुजी उसे एक अक्षर सिखाते, तब शिवाजी महाराज उसी के साथ दूसरा अक्षर भी लिखकर दिखाते। सभी विद्याओं का द्वार जो लिपि है, ये गुरु ने शिवाजी महाराज को पूरी तरह से सिखा दी। ये सबसे बड़ा समकालीन संदर्भ है जो ये कहता है कि शिवाजी महाराज साक्षर थे। संदर्भ दूसरा, ब्रिटिश अधिकारी हेनरी रेविंगटन का सूरत काउंसिल को खत। जब शिवाजी महाराज पन्हाड़गढ़ पे siddi johar के घेरे में फंसे थे, तब उन पर हेनरी रेविंगटन इस ब्रिटिश अधिकारी ने तोपें चलाई थी। इसी हेनरी को शिवाजी महाराज ने आगे जाकर कैद कर लिया था। उसने ब्रिटिशों के सूरत काउंसिल में 10 जून 1661 में एक पत्र लिखा था। उसमें लिखा है कि मैं जो पत्र दूँगा वो शिवाजी महाराज के हाथ में उन्हें पढ़ने दे। उनके मंत्री जब उन्हें खत पढ़कर सुनाते हैं तब उनके मन का पत्र पढ़कर सुनाते हैं, ऐसी शंका मुझे है। इससे साफ पता चलता है कि हेनरी रेविंगटन को ये पता था कि शिवाजी महाराज साक्षर हैं और वो पत्र पढ़ सकते हैं। तीसरा संदर्भ है खाफी खान ने शिवाजी महाराज की आगरा भेंट का किया हुआ उल्लेख। शिवाजी महाराज की आगरा से छूटने की हकीकत खाफी खान नाम के इतिहासकार ने लिखी है। वो कहता है शिवाजी महाराज ने अपने पुत्र sambhaji को इलाहाबाद में एक ब्राह्मण के पास छोड़ा और उसे कहा, जब तक तुम्हें मेरे हस्ताक्षर में लिखी चिट्ठी ना मिले तब तक sambhaji को लेकर दक्खन में नहीं आना। अर्थात शिवाजी महाराज लिख सकते थे। आखिर में मेहेंदले जी ने एक तर्क दिया है। शिवाजी महाराज के पिता शाहजी राजे, शिवाजी महाराज के वरिष्ठ बंधु संभाजी राजे, उनके कनिष्ठ बंधु एकोजी राजे और कोयाजी राजे, इन सबको संस्कृत भाषा का ज्ञान था। शिवाजी महाराज के पुत्र संभाजी राजे को भी संस्कृत भाषा का ज्ञान था। उन्होंने संस्कृत भाषा में बुधभूषणम नाम का एक ग्रंथ लिखा था। बारह साल की उम्र तक शिवाजी महाराज अपने पिताजी शाहजी राजे के साथ ही रहते थे। अगर शाहजी राजे अपने सारे पुत्रों को संस्कृत सिखाते थे तो वह सिर्फ शिवाजी महाराज को इस शिक्षा से वंचित क्यों रखते? इसका मतलब संस्कृत और पर्याय से marathi भाषा की शिक्षा शाहजी राजे ने शिवाजी महाराज को दी होगी, जिससे साफ पता चलता है कि शिवाजी महाराज साक्षर थे। इसके अलावा मेहेंदले जी ने कई और संदर्भ और तर्क दिए हैं जिनसे ये साफ पता चलता है कि शिवाजी महाराज साक्षर थे। दुर्दैव से ये बात भी सही है कि शिवाजी महाराज के हस्ताक्षर में आज तक कोई भी दस्तावेज उपलब्ध नहीं हो पाया है।
वैसे देखा जाए तो अफजल खान के वध का किया हुआ नियोजन, शाइस्ते खान पर हमला कर कर जिंदा वापस आने का नियोजन और सबसे बड़ी बात, जिसने अपने पिता, भाई और पुत्र को मारा, ऐसे औरंगजेब की चंगुल से छूट कर आने वाले शिवाजी महाराज साक्षर थे या नहीं थे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जब सारे बादशाह और सुल्तान भारत पर राज कर रहे थे, तभी हिंदवी स्वराज्य की स्थापना करने के लिए महाराज को हिम्मत, ताकत, नियोजन और उर्मी ये गुणों की आवश्यकता थी और केवल साक्षर इंसान ही यह कर सकता है, ऐसा दावा करना केवल मूर्खता होगी। पर बिना आधार शिवाजी महाराज को निरक्षर ठहराने वाले लोगों के लिए ये हमारा संदर्भ सहित उत्तर देने का प्रयत्न था। इन सारे संदर्भों से ये साफ होता है कि शिवाजी महाराज साक्षर थे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ऐसे ही वीडियोस को आगे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।